दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, सिखाने वाले हैं कि आप India post payment bank account से phonepe kaise चला सकते हैं। दोस्तों, अगर आपके पास भी india post payment bank का सेविंग अकाउंट ओपन किया है और आप उस बैंक अकाउंट से phonepe चलाना चाहते हैं, phonepe अकाउंट बनाना चाहते हैं, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप India post payment bank account से phonepe चला सकते हैं, phonepe के साथ कैसे उस अकाउंट को जोड़ सकते हैं और कैसे आप phonepe से पैसे भेज सकते हैं, रिचार्ज और बिल पेमेंट कैसे कर सकते हैं। तो मैं आपको इस वीडियो में ए टू जेड प्रोसेस करके दिखाने वाला हूं। अगर आप भी India post payment bank account से phonepe चलाना चाहते हैं, phonepe अकाउंट बनाना चाहते हैं, तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, phonepe चलाने के लिए सबसे पहले phonepe आपको आप अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लेंगे। दोस्तों, phonepe ऐप इंस्टॉल लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। अगर आप मेरे दिए हुए लिंक से phonepe ऐप को इंस्टॉल करते हैं और अकाउंट बनाते हैं तो आपको एक सौ रुपये का कैशबैक भी मिल जाएगा। तो चलिए, मेरा पहले से इंस्टॉल है, मैं ओपन कर लेता हूँ। अब जैसे दोस्तों आप phonepe ऐप को इंस्टॉल करके ओपन करते हैं तो सबसे पहले आपके सामने फर्स्ट इंटरफेस इस प्रकार आएगा। तो सबसे पहले आप अपना मोबाइल नंबर एंटर करेंगे। दोस्तों ध्यान रखेंगे, आपको यहाँ पे वही मोबाइल एंटर करना है जिस मोबाइल नंबर से आप india post payment bank का अकाउंट ओपन किए हैं। तो चलिए मैं अपना मोबाइल एंटर कर देता हूँ। अब मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद आपको प्रोसीड ऑप्शन दिख रहा है, आप सिंपल प्रोसीड ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे प्रोसीड ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, आपके दिए हुए मोबाइल नंबर पे फाइव डिजिट ओटीपी सेंड किया जाएगा। वो ओटीपी ऑटोमेटिक ही डिटेक्ट कर लेगा। कुछ सेकंड आपको वेट करना है। अब आपको अपने डिवाइस का कुछ एक्सेस अलाउ करना है, जैसे कि लोकेशन का एक्सेस अलाउ करेंगे, कॉन्टैक्ट लिस्ट का एक्सेस अलाउ करेंगे, फ़ोन कॉल का एसएमएस मैसेज का एक्सेस अलाउ करेंगे। तो देख सकते हैं मैं phonepe ऐप में लॉगिन हो चुका हूँ, मेरा phonepe अकाउंट बन चुका है। इस प्रकार आपका भी phonepe अकाउंट बन जाएगा। अब चलिए हम देखते हैं कि कैसे हम phonepe के साथ India post payment bank account को लिंक कर सकते हैं, कैसे हम India post payment bank account link करके phonepe चला सकते हैं। तो दोस्तों, बैंक अकाउंट ऐड करने के लिए डैशबोर्ड पे भी आपको ऐड बैंक अकाउंट का ऑप्शन दिख रहा है। अगर आपको यहाँ पे ऑप्शन नहीं दिख रहा है तो सिंपल आप लेफ्ट साइड पे प्रोफाइल आइकन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे प्रोफाइल आइकन पे आप क्लिक करते हैं, आपका प्रोफाइल यहाँ पे शो हो जाएगा और आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा ऐड बैंक अकाउंट का। तो सिंपल आप ऐड बैंक अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे आप ऐड बैंक अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो देख सकते हैं आपके सामने बैंकों का लिस्ट आ चुका है। तो दोस्तों, इस लिस्ट में अगर आपको india post payment bank का ऑप्शन नहीं दिख रहा है तो सिंपल आपको यहाँ पे सर्च बार दिख रहा है, सर्च बार पे आप क्लिक कीजिए और यहाँ पे टाइप कीजिए india post payment bank. तो देख सकते हैं हम जैसे ही इंडिया लिखे तो यहाँ पे आ गया india post payment bank. तो सिंपल आप बैंक को सिलेक्ट करेंगे। तो चलिए हम बैंक को सिलेक्ट कर लेते हैं। अब कुछ सेकंड वेट कीजिएगा, आपका बैंक अकाउंट फीडिंग किया जा रहा है, कुछ सेकंड आपको वेट करना है। अब देख सकते हैं आपका बैंक अकाउंट डिटेल यहाँ पे आ जाएगा। जैसे आप बैंक अकाउंट को सिलेक्ट कर लेते हैं तो देख सकते हैं आपका अकाउंट नंबर का last four digit, branch name, account holder name और आईएफएससी कोड आ जाएगा और आपका यूपीआई आईडी भी क्रिएट हो जाएगा। अब आपको प्रोसीड टू ऐड ऑप्शन दिख रहा है, प्रोसीड टू ऐड पे क्लिक करेंगे।
अब जैसे प्रोसीड टू ऐड पे क्लिक करते हैं, कुछ सेकंड आप वेट करेंगे तो देख सकते हैं सक्सेसफुली मेरा बैंक अकाउंट जो है वो ऐड हो चुका है। लेकिन दोस्तों अब आपको इस बैंक अकाउंट से ट्रांजैक्शन करने के लिए आपको यूपीआई पिन को सेट करना होगा। जब तक आप यूपीआई पिन सेट नहीं करेंगे तब तक आप अपने अकाउंट से ट्रांजैक्शन नहीं कर पाएंगे, यानी किसी को भी पैसा आप नहीं भेज पाएंगे, अपना बैलेंस चेक नहीं कर पाएंगे, साथ ही रिचार्ज बिल पेमेंट भी आप नहीं कर पाएंगे यूपीआई के थ्रू। तो सिंपल आपको यूपीआई पिन सेट करने के लिए नीचे यहाँ पे आप ऑप्शन देख पा रहे हैं सेट यूपीआई पिन, तो आप इस पर क्लिक करेंगे। अब जैसे ही दोस्तों आप सेट यूपीआई पिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो देख सकते हैं यहाँ पे डेबिट एटीएम कार्ड का डिटेल्स आपसे मांगा जा रहा है। तो देख सकते हैं यहाँ पे मांगा जा रहा है last six digit of your card number, यानी आपका जो एटीएम कार्ड का नंबर है वो लास्ट सिक्स डिजिट यहाँ पे आपको एंटर करना है। देन इसके बाद यहाँ पे मांगा जा रहा है आपका कार्ड का जो वैलिड डेट है, मंथ और ईयर, वो यहाँ पे मांगा जा रहा है। तो चलिए India post payment bank का एटीएम कार्ड आपको कहाँ से मिलेगा, कहाँ से आपको देखना है, चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। तो इसको आप मिनिमाइज कर देंगे। अब दोस्तों आपको India post payment bank का जो मोबाइल बैंकिंग ऐप है उस ऐप को आपको ओपन करना है। तो अगर आप इसमें रजिस्ट्रेशन करके रखे हैं तो सिंपल आप इसमें अपना एम पिन डालेंगे। तो चलिए हम एम पिन इंटर कर देते हैं और आपको हम दिखाते हैं कि कैसे आपको अपना एटीएम कार्ड का डिटेल यहाँ से देखना है। दोस्तों अगर आप India post payment bank mobile banking में रजिस्ट्रेशन नहीं किए हैं और आप जानना चाहते हैं कि कैसे आप India post payment bank mobile banking app में रजिस्टर कर सकते हैं, तो इस पर मेरा वीडियो बना हुआ है, उस वीडियो का लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप उस लिंक पर क्लिक करके भी उस वीडियो को वॉच करके India post payment bank mobile banking app में रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो चलिए मेरा पहले से रजिस्ट्रेशन है, मैं अपना एम पिन इंटर कर देता हूँ। जैसे आप एम पिन को डालते हैं कुछ सेकंड वेट कीजिए और आप India post payment bank mobile banking app में लॉगिन हो जाएंगे। आप देख सकते हैं आपके सामने इस प्रकार डैशबोर्ड आएगा, नीचे आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको डेबिट कार्ड का ऑप्शन दिख रहा है, देख सकते हैं रुपे डेबिट कार्ड, तो आप इस पर क्लिक करेंगे तो कुछ सेकंड वेट करेंगे। तो दोस्तों अगर आपका डेबिट कार्ड यहाँ पे जनरेट किया हुआ है, अगर आप वर्चुअल डेबिट कार्ड जनरेट करके रखे हैं तो आपका एटीएम कार्ड का सारा डिटेल यहाँ पे आ जाएगा। और अगर आपका वर्चुअल एटीएम कार्ड जनरेट नहीं है, आप एटीएम कार्ड नहीं लिए हैं, तो आपको यहाँ पे ऑप्शन दिख रहा है रिक्वेस्ट वर्चुअल डेबिट कार्ड, तो इस पर आप क्लिक करेंगे। India post payment bank में आपको वर्चुअल डेबिट कार्ड ही दिया जाता है, फिजिकल डेबिट कार्ड आपको नहीं मिलता है। देख सकते हैं दोस्तों यहाँ से आप अपना एटीएम कार्ड को जनरेट कर सकते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे आपका जो एटीएम कार्ड का वैलिड मंथ होगा वो यहाँ पे सिक्स मंथ इसका वैलिडिटी रहेगा, यहाँ पे वैलिडिटी बताया गया है। तो एटीएम कार्ड जनरेट करने के लिए आपको यहाँ पे टर्म और कंडीशन का चेकबॉक्स दिख रहा है, इस पर आप टिक मार्क लगाएंगे। इसके बाद आपको कंफर्म ऑप्शन दिख रहा है, कंफर्म पर आप क्लिक करेंगे। अब जैसे यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक करते हैं तो देख सकते हैं यहाँ पे बताया गया है कि अगर आप वर्चुअल डेबिट कार्ड को जनरेट करते हैं, अगर आप वर्चुअल डेबिट कार्ड लेना चाहते हैं तो इसके लिए आपको पच्चीस रुपये का फीस पेमेंट करना होगा। तो देख सकते हैं यहाँ पे पच्चीस रुपये का फ़ी आपको पेमेंट करना है। तो अगर आप लेना चाहते हैं तो सिंपल आप कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और पच्चीस रुपये का पे-, पेमेंट कर देंगे तो आपका जो एटीएम कार्ड होगा वो जनरेट हो जाएगा। तो दोस्तों मेरे पास और एक India post payment bank का सेविंग अकाउंट है जिसमें मेरा एटीएम कार्ड जनरेट किया हुआ है, तो इसीलिए मैं यहाँ पे जनरेट नहीं करूँगा, मैं इसमें कंटिन्यू नहीं करूँगा, मुझे ये वाला एटीएम कार्ड नहीं लेना है। तो मैंने आपको यहाँ पे बेसिक इन्फॉर्मेशन दे दी है कि कैसे आपको एटीएम कार्ड को जनरेट करना है India post payment bank में। तो अगर इस पर भी आप डिटेल वीडियो चाहते हैं कि कैसे आपको India post payment bank ATM card को जनरेट करना है तो मेरे वीडियो के नीचे कॉमेंट कीजिए, मैं आपको डिटेल वीडियो बना के दूंगा कि कैसे आपको India post payment bank का एटीएम कार्ड जनरेट करना है।
अब दोस्तों जैसे आप एटीएम कार्ड को जनरेट कर लेते हैं, अब आपको अपना एटीएम कार्ड का सारा डिटेल देखने को मिलेगा, कार्ड नंबर, कार्ड का एक्सपायरी डेट और साथ ही सीवीवी नंबर। अब दोस्तों एटीएम कार्ड मिलने के बाद आप अपना एटीएम कार्ड का डिटेल्स यहाँ पे डालेंगे, जैसे कि आप अपना एटीएम कार्ड का लास्ट सिक्स डिजिट डालेंगे और आपका एटीएम कार्ड का जो वैलिड डेट है, मंथ और ईयर है, वो आप यहाँ पे डालेंगे। देन आप प्रोसीड ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे आप अपना एटीएम कार्ड का डिटेल डाल देते हैं, आपके मोबाइल पे सिक्स डिजिट ओटीपी आएगा, वो ओटीपी ऑटोमेटिक ही डिटेक्ट कर लेगा। अगर ऑटोमेटिक डिटेक्ट नहीं करता है तो आप मैनुअली ओटीपी को डालेंगे। अब दोस्तों जैसे आप ओटीपी डाल देते हैं तो देख सकते हैं आपको यूपीआई पिन सेट करने का ऑप्शन मिल जाता है। तो आप अपने हिसाब से यूपीआई पिन डालेंगे जो यूपीआई पिन आप रखना चाहते हैं। देन इसके बाद दोस्तों फिर से आपको यूपीआई पिन को कंफर्म करना है, तो आप फिर से यूपीआई पिन को री इंटर करेंगे। अब दोस्तों जैसे आप यूपीआई पिन को सेट कर लेते हैं सक्सेसफुली आपका बैंक अकाउंट phonepe में लिंक हो जाएगा। अब आपको डाउन ऑप्शन दिख रहा है, डाउन पे आप क्लिक करेंगे, कुछ सेकंड वेट करेंगे। अब दोस्तों आपका जो india post payment bank का सेविंग अकाउंट है वो आपके phonepe के साथ सक्सेसफुली लिंक हो चुका है। तो इस तरीके से आप phonepe के साथ India post payment bank saving account को लिंक कर सकते हैं और phonepe चला सकते हैं। अब आप phonepe से किसी को भी पैसे भेज सकते हैं। जैसे कि पैसे भेजने के लिए यहाँ पर आपको ऑप्शन दिख रहा है ट्रांसफर मनी का, यहाँ से आप पैसे भेज सकते हैं। यहाँ पे आपको रिचार्ज और बिल पेमेंट का ऑप्शन दिख रहा है, आप रिचार्ज बिल पेमेंट कर सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आप India post payment bank saving account से phonepe अकाउंट बना सकते हैं और phonepe यूज कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में ना आपको डिटेल इन्फॉर्मेशन दे दी है। I hope आपको जानकारी अच्छी लगी। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपके मन में कोई भी कंफ्यूजन है वीडियो को नीचे कमेंट कीजिए और वीडियो को आगे शेयर जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, जय हिंद।